हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ 12 प्लस 12 कॉइल का ceiling Fan की ओरिजिनल डाटा। दोस्तों ये जो आप देख रहे हो इसको हमने वाइंडिंग किया है और काफ़ी अच्छी स्पीड से दोस्तों ये घूमता है और बहुत दिनों तक ये जो कॉइल है आपका लास्टिंग करेगा। तो आइए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट कर देते हैं, वीडियो को ज़रूर पूरा देखना। तो देख सकते हो ये पंखा है, ये जो है 48 इंच का सीलिंग पंखा है, आप देख सकते हो। और ब्रांडेड कंपनी का डाटा दोस्तों ये आपको बताने वाला हूँ, किसी भी लोकल पंखा का डाटा नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो पंखा है वाइट कलर का है और ये इसका जो कंपनी का नेम है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। इसका जो कंपनी है वो है polycab कंपनी का और दोस्तों ये ब्रांडेड कंपनी है, कोई लोकल पंखा नहीं है। बाकी सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और यहाँ पे इसका जो देख सकते हो नेम प्लेट में सब कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है। जैसे कि देख सकते हो 1200 सौ एम एम यानी 48 इंच का ये पंखा है और इसका जो वाटेज है वो 75 वाट का है और सिंगल फेज 220 वोल्ट पे वर्किंग करता है। सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है, आप चाहो तो एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। और इसी पंखा का डाटा आपको एक एक करके बताने वाला हूँ। तो इसको हम इस तरह से खोल लेते हैं। इससे पहले हमने खोल के एक बार देखा है और देखिए इसका जो कॉइल है वो बुरी तरह से जल चुकी है। इसको जलने के कारण दोस्तों ये है कि इसकी घर में जो ट्रांसफार्मर है उसकी गांव में उसमें 44 वोल्ट आ गया था, हाई वोल्टेज, इसके कारण इसका पंखा कॉइल जल गया है। तो देख सकते हैं इसका लीड को मैंने काट के एक बार चेक करके देखा था तो इसका जो कॉइल है उससे स्पार्क निकल रहा है, कॉइल थोड़ा सा काला भी हो चुकी है। देख सकते हो बुरी तरह से कॉइल जल के बर्बाद हो चुकी है। देखिए बहुत ही अच्छे से इसका coil winding किया गया है, आप देख सकते हो। और ये कंपनी का ही वाइंडिंग कॉइल है, जैसे कि आप फिल्म में देख सकते हो अभी भी इसका पेंट लगा हुआ है। और इसका जो coil winding है वो तो सी एन सी मशीन से वाइंडिंग किया गया है, आप देख सकते हो सिंगल सिंगल कॉइल बहुत ही अच्छे से इसका वाइंडिंग किया गया है। और इसमें देख जैसे कि आप जानते हो जो अंदर में कॉइल होती है इसको हम स्टार्टिंग कॉइल कहते हैं और जो बाहर में कॉइल रहती है इस तरह से इसको हम रनिंग कॉइल कहते हैं। और इस तरह से ही काम करता है रनिंग कॉइल का। तो हम इसका कॉइल देखिए यहाँ से काउंट करके बता देते हैं, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। तो टोटल बारह कॉइल है हमारे अंदर में। और बाहर में भी आप देख सकते हो, जैसे कि हम यहाँ से आपको काउंट करके दिखा देते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। तो बाहर में भी आपको टोटल बारह कॉइल देखने को मिलेगी। तो बारह प्लस बारह ट्वेंटी फोर कॉइल का ये सीलिंग पंखा है। जैसे कि आप यहाँ पे मेंशन किया गया है, देखिए बारह पीस यानी बारह कॉइल और ग्यारह एम एम, ग्यारह एम एम भी यहाँ पे लिया लिखा गया है। देखिए इसका कंपनी का स्टिकर है। एम एम का मतलब दोस्तों यहाँ पे इसका स्टैम्पिंग साइज़ जो है वो ग्यारह एम एम है, स्टैम्पिंग साइज़। मैं आपको नाप के भी दिखा देता हूँ, देखिए स्केल से आप देख सकते हो इसका जो एम एम है वो ग्यारह एम एम का है स्टैम्पिंग साइज। बाकी दोस्तों आप इसका डाटा निकालने के लिए हम इस कॉयल को काट के निकालेंगे और फिर इस कॉयल से ही हम डाटा निकाल के आपको बताएंगे और इसका एस डब्ल्यू जी भी सब कुछ आपको बताएंगे। देखिए कॉयल को जो है हमने काट के स्टार्टर से निकाल दिया है और जला हुआ कॉयल को अलग अलग करके हमने रखा है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक साइड में हमने रखा है स्टार्टिंग कॉयल का वायर और एक साइड में हमने रखा है यहाँ पे रनिंग कॉयल का वायर, अलग अलग करके रखा है। और इस स्टार्टर का जो गोलाई जो साइज़ है उसको भी एक बार नाप के आपको दिखा देता हूँ। देखिए वो 16 इंच 16 इंच का गोलाई साइज़ है इसका। अब सबसे पहले हम जो डाटा आपको बताएंगे वो होगी दोस्तों इसका स्टार्टिंग कॉयल का डाटा, यानी अंदर में जो फास्ट वाइंडिंग होती है उसको हम स्टार्टिंग कॉयल बोलते हैं, इसका ही डाटा हमको बताएंगे पहले। तो यही स्टार्टिंग कॉयल का कटा हुआ कॉयल देख सकते हो आप यहाँ पे। तो इसमें से किसी भी एक कॉयल को दोस्तों हमने जो है काउंट करके रख दिया है, यानी गिनती करके रखा है कि कितना टर्न इसमें दिया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो ये वन हंड्रेड, ये टू हंड्रेड और ये हो गया थ्री हंड्रेड और लास्ट में कुछ बचा हुआ है ये फिफ्टी टर्न दिया गया है। तो टोटल इसके अंदर में दिया गया है थ्री हंड्रेड फिफ्टी टर्न अंदर में, यानी स्टार्टिंग कॉयल में दिया गया है। अब इसका दोस्तों हमने टर्न तो जान गया, अब इसका एस डब्ल्यू जी भी जानना ज़रूरी है। इसमें से किसी भी एक वायर को आप ले लीजिए और इसी से हम एस डब्ल्यू निकाल सकते हैं। और फिर से आप आग से थोड़ा सा इसका इंसुलेशन जो है ऊपर का उसको निकाल दीजिए और अच्छे से साफ करके आप Micrometer से दोस्तों इसका एस डब्ल्यू निकाल सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा Micrometer है, इसको अगर खरीदना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर आप खरीद सकते हो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसी से हम इसका एस डब्ल्यू निकाल लेंगे। इसके अंदर वायर को इस तरह से रखना है और रैचेट को इस तरह से घुमाना है और घुमाने के बाद एक टाइम आपको देखिए साउंड आएगी कट कट करके, इसका मतलब इसका और नहीं जाएगा रैचेट, तो आपका जो है आ, माप निकल के आएगी। तो कितना माप इसका निकल के आया है आप देखिए यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे सबसे बड़ा जो लाइन है वो ट्वेंटी, उसके बाद ऊपर में वन, यानी ट्वेंटी वन एम एम इसका जो है निकल के आया है zero point twenty one M M. तो हम कैसे इसके पता करेंगे कितना नंबर का वायर है, तो ये चार्ट आपको लगेगी, ये चार्ट आपको मिलेगी मेरे Instagram में, तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे मैसेज करना मिल जाएगी। इस साइड एम एम में इसका साइज निकल आया है, इसका इंच में, और ये इसका गेज नंबर है। यहाँ से जीरो से लेके सैंतीस नंबर तक इसमें सभी जो है गेज दिया गया है, तो आप इसको ले सकते हो, चार्ट को मिल जाएगी Instagram पे। तो हमें सबसे पहले जो खोजना है कि ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी वन कहाँ पे है यहाँ पे इस चार्ट में। तो यहाँ पे देख सकते हो zero point two one three, तो थ्री को हम कैंसिल कर देंगे, सिर्फ जानेंगे ज़ीरो पॉइंट टू वन। तो ज़ीरो पॉइंट टू वन का जो लाइन है वो एम एम में है, तो इसको हमको गेज नंबर कितना है वो पता करना है। तो ज़ीरो पॉइंट टू वन का मतलब इस गेज नंबर जो होती है यहाँ इस तरह से आ जाइए, तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही पैंतीस नंबर, ये इसका गेज नंबर है।
है ना। तो 0.21 mm दोस्तों इसका गेज नंबर आती है 35 नंबर कॉपर वायर। यानी दोस्तों हमारा जो स्टार्टिंग कॉइल है उसमें दिया गया है 35 नंबर का कॉपर वायर यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। तो ये तो क्लियर हो गया। अब हम जानेंगे रनिंग कॉइल के बारे में। तो ये हो गया दोस्तों हमारा रनिंग कॉइल, जहाँ लास्ट में वाइंडिंग होती है वो रनिंग कॉइल होती है। तो रनिंग कॉइल में से भी दोस्तों हमने किसी भी एक कॉइल को जो है अच्छे से काउंट करके रख दिया है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। और इसमें भी देखिए ये है 100, 200, 300, 400 और लास्ट में कुछ बचा हुआ है 10 टन है। टोटल दोस्तों इसमें टन दिया गया है 410 टन, यानी 410 टन आपको यहाँ पे दिया गया है हर एक कॉइल में, रनिंग कॉइल में 410 टन। अब इसमें से भी किसी भी एक कॉइल को हम, सॉरी दोस्तों, किसी भी एक वायर को हम निकाल के इसका एस डब्ल्यू जी निकाल लेंगे कि इसमें कितना नंबर का वायर दिया गया है। तो इसको भी हम आग में इस तरह से जला लेंगे इसका इंसुलेशन, और इसके बाद रैचेट को इस तरह से इसके अंदर डाल के घुमाएंगे और फिर देखिए रैचेट में एक साउंड आपको सुनाई देगी, मतलब ये दोस्तों रैचेट आप नहीं जाएगी। तो इसका जो मेजरमेंट है वो निकल के आया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो वही जो है मेजरमेंट है यहाँ पे ट्वेंटी के बाद ऊपर में एक वन लाइन देख सकते हो, बेस लाइन के बराबर मैच हो चुकी है, यानी zero point twenty one M M ये भी सेम इसका मेजरमेंट निकल के आया है zero point two one M M यानी पैंतीस नंबर। दोस्तों रनिंग में जो है पैंतीस नंबर का ही कॉपर वायर इस्तेमाल किया गया है, यानी स्टार्टिंग और रनिंग का जो एस डब्ल्यू जी है वो सेम ही है। पैंतीस नंबर कॉपर वायर आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है दोनों ही कॉइल वाइंडिंग करने के लिए। ये तो क्लियर हो गया है। अब हम बात करते हैं इस स्टेटर का वेट क्या कितना है। खाली स्टेटर का जो वेट आप यहाँ पे देख सकते हैं वो 887 ग्राम टोटल वेट है इस खाली स्टेटर का। अब जो स्टार्टिंग कॉइल का वायर का वेट है वो आप यहाँ पे नाप कर दिखा देता हूँ कितना लगेगी आपको, 92 ग्राम्स आपको लगेगा। उसके बाद जो रनिंग कॉइल है उसका भी हम आपको वेट नाप कर दिखा देते हैं, 134 ग्राम्स आपको रनिंग कॉइल में वायर लगेगा। तो दोस्तों यही था इसका डाटा, जो कि बिल्कुल ओरिजिनल डाटा है और अच्छे से हमने आपको एक्सप्लेन किया है। बाकी इसके बाद हमने कॉइल को देखिए इस तरह से वाइंडिंग किया है। तो हमारा तो जो ग्लोब मशीन है उससे इस तरह से वाइंडिंग होगी। अगर सीएनसी मशीन होती है तो उससे थोड़ा सा अच्छा वाइंडिंग होती है। और कॉइल को वाइंडिंग करने के बाद जब हम फिटिंग किया और इसका रिजल्ट देखा तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला, स्पीड बहुत अच्छी है। तो आई आपको दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कोई भी सवाल क्वेश्चन हो तो कमेंट कीजिए, या फिर मुझे आप Instagram फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching video, धन्यवाद।